Ginger for extreme hair growth in seven day, stop hair loss, how to grow thicken and long hair with ginger. यानी कि अदरक का इस्तेमाल करके हम किस तरीके से बालों की ग्रोथ को सात दिनों में बढ़ा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज जो हम फॉर्मूला आपको बताएंगे उससे आप बालों की ग्रोथ को बढ़ा सकते हो। अगर आपके बालों पर डीएचटी की प्रॉब्लम आती है, डीएचटी क्या उसके बारे में आपको आगे बताने वाला हूँ। उससे पहले आप इस चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर से प्रेस कर लेना ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। जैसे कि आपको मैंने वीडियो के पहले ही बताया कि डीएचटी भी एक हमारे हेयर लॉस की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। आपने मेल पैटर्न बॉल्डनेस का नाम तो सुना होगा। दोस्तों, जिन लोग की डीएचटी काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाती है उसकी वजह से ही काफ़ी हेयर फॉल होने लगते हैं, बाल बिल्कुल थिन हो जाते हैं, बीच में से ही गंजापन आने लगता है। डीएचटी के कई तरीके के बॉडी में फंक्शन होते हैं। जब भी आपके बॉडी के अंदर हाई अमाउंट में डीएचटी में कन्वर्ट होने लगता है, तब आपको डीएचटी हाई होने की वजह से आपको बाल झड़ने की प्रॉब्लम शुरुआत हो जाती है। जैसे कि आपका टेस्टोस्टेरोन होता है जो आपका डीएचटी में कन्वर्ट होने लगता है, जिसकी वजह से आपकी डीएचटी हाई हो जाती है। उसकी वजह से आपके जो हेयर के फॉलिकल्स होते वो पहले स्टेज के अंदर श्रिंक होने लगते हैं, फिर धीरे धीरे वही हेयर के फॉलिकल्स ब्लॉक होने लगते हैं और देखते ही देखते आपके हेयर के जो फॉलिकल्स ब्लॉक होने की वजह से वहाँ पर न्यूट्रिएंट्स नहीं पहुँच पाता। फिर उसकी वजह से क्या होता है, आपके बाल एकदम थिन होके झड़ जाते हैं और बिल्कुल टूट कर आपको चिकनापन आ जाता है स्कैल्प के अंदर, वहाँ पर आपके बाल नहीं उगते। तो दोस्तों, अगर आपको डीएचटी की प्रॉब्लम है तो स्टार्टिंग में आप इस रेमेडी का फ़ायदा उठा सकते हो। अगर आप थर्ड स्टेज पर चले जाओगे तो आपको कोई भी बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो अगर आपको शुरुआत हुई है डीएचटी की तो ये रेमेडी आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगी। या आपने कोई केमिकल यूज़ कर लिया अपने बालों पर जिसकी वजह से आपको काफ़ी ज़्यादा हेयर फॉल हो गया, उसमें भी ये काम आएगा और साथ ही साथ आपके बालों को स्मूथ बनाने में काम में आएगी। तो किस तरीके से बनाना है आपको, सबसे पहले 10 ग्राम के करीब Ginger को पीस लेना, उसका थिक पेस्ट बना लेना है। Ginger हमारे स्कैल्प के अंदर ब्लड सर्कुलेशन को बूस्ट कर दिए, जिससे आपको hair growth में काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलने लगते हैं। इसके अंदर फैटी एसिड पाएगा, विटामिन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं जो हमारे hair growth को प्रमोट करते हैं और साथ ही साथ डीएचटी को भी मेंटेन रखने में फ़ायदेमंद होते हैं। तो 10 ग्राम के करीब आपको अदरक को पीस करके उसका थिक पेस्ट बना लेना है। अब हमें इसके अंदर दूसरी चीज़ मिलाना, वो है बनाना। दोस्तों, बनाना भी हमारे स्कैल्प के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। जिन लोग की फ्लेकी स्कैल्प हो गई, काफ़ी डेंड्रफ जमा हो गया है, स्कैल्प की क्लीनिंग नहीं हो पा रही है, उसकी वजह से भी आपके बाल टूट रहे, झड़ रहे, आपके बाल ड्राई डैमेज है, तो उन केसेस में बनाना बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। तो आपको एक स्मॉल पका हुआ बनाना ले लेना, उसको अच्छे से पील करके उसका रस निकाल लेना, या आप डायरेक्टली भी उसको पील करके अदरक का जो हमने पेस्ट बनाया उसी के अंदर ऐड कर देना है। अब हमें इसके अंदर लास्ट चीज़ मिलाना वो है विटामिन ई की दो कैप्सूल। अगर आपके बालों की लंबाई ज़्यादा तो दो यूज़ करना, वरना सिर्फ एक से ही आपका काम चल जाएगा। विटामिन ई के अंदर एंटीऑक्सीडेंट पाए गए जो हमारे hair growth को प्रमोट करता है, स्कैल्प की हेल्थ के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो एक या दो विटामिन ई की कैप्सूल को इन्हीं दोनों चीज़ों के अंदर ऐड कर देना है। ये हमारी smoothening cream hair growth paste तैयार हो गया। बात करें इसको कैसे यूज़ करना है, आपको सबसे पहले बालों को क्लीन कर लेना है, उसके बाद इस पेस्ट को स्कैल्प पर लगाना है और पूरे बालों की लेंथ पर लगाकर 30 मिनट तक बालों को कवर करके रखना है। उसके बाद आपको बालों को वॉश कर देना है नॉर्मल वाटर से। ऐसा आपको वीक में तीन से चार बार करना है। इससे आपकी डीएचटी मेंटेन रहेगी, hair growth बढ़ने लगेगी, जो बाल आपके थिन हो गए थे वो धीरे धीरे जाड़े मजबूत होने लगेंगे।